हेलो दोस्तो स्वायर्वाजती है प्यूश मॉंब लोक्स में तो आज मैं बना रही हूँ दो लोकी को कॉप दे तो दो ले लिए मैं आदा किल Allison और इसे मैं छिल लेती हूँ छिलने के बाद मैं एक कदूकस लिया है ुसलेती हूं इसको और तो यह मैंने किस लिया D A M E D G E N G E A , प्यारक काट लिया और इसमें दार देती हूं, मैं नमक तो नमक डालके हमें पॉच्छ मिनट के लिए रख देना है ये ऑज़े का पांच मिनट होके हैं तो अब हम इसको अच्छे से निचोड लेते हैं इसमें पाने हैं तो इसको अच्छे से हाथ से दबा के निचोड के एक दूसरे बरतन में ले लेती हुमें इस तरह दबाना है हाथ से पुरा पानी निकल जाएगा तो ये मैंने अच्छे से निचोड लिया है और ये पानी बचायना इसको हम एकसाइट कर देते हैं बाद में आप चाहू सबजी में यूज कर सकते हैं में काली मिर्च का पाउडर तो इसको जिब मिक्स द्रया है को अlike से नमक करने पहले डालेता तो नमक नहीं डालों में आप अपनी स्वाथ कह दार सकते हैं तो यह देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है उत पानी बिलकुल नहीं डालाई इसमें इधर मैंने तेल गरम करने पहले रख दिया तक गैस पर गरम हो गया और इधर मैं डार देती हूँ इसमें घुले बनाये थे कोप्ते के तो इसी तरह आप लोग बना लेना तो आसानी रहती है और धह्मी आज पर सेक लेना है गैस की फ्लेम को मैंने धिमा रखा है और ये देखिए हमारे कितने अच्छे सिस्सिक रहे हैं इसी तरह हम सारे कोपते बना लेते हैं पर ये देखिए हैं और यहां पर मैंने कड़ाई में तेल कम कर लिया है उसमें जीरडार्दी आदा चमच टकने के लिए और थोड़ी सी मिर्ची डादी है बारी काट के और लहसन प्याज दरख का इसमें मैंने ग्रैंड करके बारी बिल्कुली प्याज लिया है फेश्ट और यह मसाला है पाउडर आदा चमच कस्मेरी पाउडर आदा चमच और गरम मसाला और इसको हम अच्छे से भूझ लेते हैं तो मैंने मसाला भूझ लिया था ता अदा भूझ चुका है मेरा तो उसमे मैं डार देती हूं यह दो टमाटर लिये ते मीडियम साज के उनको भी मैंने कर लिया है हो यह डार दिया यह इसको हम मैं ढखके पका लेती हूं यह देखिए हमारा कितना अच्छे से कुक हुआ है मसाला अच्छे से कुक हो गया है यह पांच मिनट चलाया तब मैंने पकाया था अब इसमें हम गुनगुना पानी एड़ कर देते हैं आप जितना गेवी चाहें उतना कर सकते हैं तो मैंने डेड़ गिलास के करेब पानी डाल दिया है इसमें अब वाल लाने तक छोड़ देती हू और इधर मैंने ग्रेवी को पका लिया है पांच मिनट अभी इसमें हम अपने कौपते डार देते हैं अब को पते डार के मैंने दो मिनट के लिए पका लिया है और यह देखिए हमारी सबजी कितने अच्छी बन के तियार हुई है ज्यादा देर नहीं पकाना है यह श्रिप दो-तीन मिनट पकाना है और लेड़ी पक्की हुई थी हमारी ग्रेवी अच्छे से और हरे धनिया बनके तियार हुई है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करना